जारकन का गठन होने के बाद यहां को युवाओं को आसा थी कि यहां पर हर साल नहीं नहीं वेकेंसिया आएंगी लेकिन दुलभागी वास ऐसा नहीं हो सका है कई वेकंसिया राज के बनने के 23 सालों के बाद भी सिर्फ एक या दो बार ही अनॉंस की गई है जिन में से एक बहुत ही पॉपुलर वेकंसी है जारकन पुलिस के अंतरगर दारोगा की बाहरी जिसे हम असिस्टेंट सर्व इंस्पेक्टर के नाम से भी जानते हैं मेने जानकारी के अनुसार जारकन करमचारी आयोक जल्द ही दारोगा की 42 से संबंदित नोटिफिकेशन जारी करने वाला है जिसके अनुसार 946 पदों पर सीधी नीवक्ति की जाएगी वहीं सार्जेंट के 29 पदों पर भी भाली की जाएगी इस वेकंसी के अनुसार लगबग 596 पोस्ट जो है वो रेगुलर भरती के होंगे वहीं 350 पोस्ट जो है वो बैक लोग नियुकती से संबग नित होंगे तो आईए चानते हैं इस वेकंसी के बारे में थोड़ा और डिटेल से अभी तक या दिये आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लिए ताकि करियर और एजुकेशन से जुड़ी ऐसे ही वीडियो लगातार आप तक पहुंचती रहे जार्खन में दारोगा की तयारी कर रहे अभी अर्थे के लिए खुशकबरी है जार्खन करमचारी चैनायोग ने जार्खन में दारोगा के विग्यापन के लिए नोटिफिकेशन जारी करने की तयारी पूरी कर लिए जार्खन में चार साल बाद अब 946 पदों पर दारोग के सीधी बाहली होगी। पुलिस मुख्याले ने ग्री विबाग को इसकी अधियाचना बेजी है। इसमें कहा गया है कि यह अधियाचना दरोगा की भरती के लिए राजी करमचारी चैनायोग को बेजी जाए। इस अधियाचना के मताविक 596 पदों पर रेगुलर नियुक्त होने वाली है। इसके अलावा सार्जेंट के खाली पड़े 29 पदों पर भी भाली होगी। सार्जेंट के कुल 100 पद स्विक्रित हैं जिनमें से 71 पदों पर लोग कारियरत हैं। गौरतलब है कि राज में अब तक सिर्फ दो बारी दरोगा की निक्ती हुई है। वर्स 2012 में 38 284 और 2018 में 2580 दरोगा की बाहली हुई थी। इनमें स्पेशल ब्रांच के 480 दरोगा की संख्या भी शामिल है। तो दरोगा की तैयारी कर रहा है अभिरतों को मेरी सला है कि अपनी तैयारी में पूरे जोर सोर से लग जाएं क्योंकि जार्खन करमचारी चैन आने वाले जाएं क्योंक बी। 27.